दोस्तो कई बार हमारी कारी नहीं बन पाते तो हम जान ही नहीं पाते कि दोस आया कहां से लेकिन कुछ दोस ऐसे हैं कि जिने हम जान जाते हैं कि हमारा दोस कौन से ग्रहे के कारण से आ रहा है कम से कम हम उसका निवारण अवश्य कर सकते हैं और यदि जान लिया जाए कि राहू आपका कम्योर है राहू से आपको दोस आ रहे हैं आपके कारिये रुक रहे हैं तो यदि आप राहू को प्रबल बना लेंगे या राहू को कर लेंगे अपने पक्ष में तो फिर सारे कारिये अपने आप बनने लग जाएंगे और यदि राहू प्रसन्न तो समझ लेना कि आपकी छीवन में कोई गती रोध नहीं आएगा अब आगे बढ़ते चले जाएंगे। और हो सकता है कि राहू और अधिक खुश हो जाए तो आपको माला माल भी कर दे दो बस्तोब। पर कई बार ऐसा हुआ करता है कि हम स्वयम में प्रतक्ष कोई कारिय करते हैं किसी की अरजी लगाते हैं तो उसकी सुनवाई जल्दी से नहीं हो पाती। तब हमें खोजना पड़ता है कि यह व्यक्ति या यह जिसके पास हम जा रहे हैं इस व्यक्ति से काम निकलवाना हैं तो हमें किसी की सहायता लेनी चाहिए। उस व्यक्ति के उपर किसका प्रभाव है। ऐसे ही ग्रहे हुआ करते हैं कि यदि ग्रहे से हमारी सुनवाई नहीं होती तब हम चान लें कि इस ग्रहे के उपर किसका प्रभाव है। किसकी बात को ये मानता है, किसके आधिपत्य में रहता है, तो हमारे काम शिग्र बन जाएंगी। बस हमें उस देव की अरजी लगा देनी हैं। आज जो मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इसी प्रभाव की बात करूंगा, कि राहू पर प्रभाव होता है, जो आधिपत्य होता है, वो महागोरी का होता है दोस्तों। और ये महागोरी को आप जानते हैं, यह नव दुर्गा में आठ्वी दुर्गा जो होती है, इसे महागोरी के नाम से जाना जाता है, आज इसी का छोटा सा प्रियोग बताऊंगा दोस्तों, और यह कर लेंगे, तो राहू आपके बड़े मजबूत हो जाएंगे, राहू से यदि आ रहे हैं आपके उपर दोस, तो वहे भी समाप्त हो जाएंगे, मैं सत्य नर्यन शर्मा छे मातादी बोलते हुए, अल्टिमेट ग्यान में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, दोस्तों, अब यह जो नवरात्री की अश्टमी आती है, उस अश्टमी को इस प्रियोग को करना है, और इस नवरात्री को अश्टमी जो आ रही है, तो वह शुक्रवार की आ रही है, शुक्रवार को, इस प्रियोग को कर लेना, तोस्तों, इस प्रियोग को करते समय, आपने बस अपना सनान ध्यान करके, यानि कि निप्त कर्मों से निब्रत हो करके और एक शुद्ध देशी घी का दीपक चला देना और स्पूरव की और मुख करके बैड़ जाना कुछ दोगे। आपने बस करना क्या है? एक माला यानि 108 मंत्र अब ये मंत्र भी बड़े आसान हैं आप किसी भी देवी के मंत्र को याद करेंगे तो इनका एक साधान सा तरीका हुआ करता है और ये है साधान तरीके वाला ही मंत्र में आपको बताऊंगा आपने 108 मंत्र करने हैं यादेवी सर्वभूतेशू मा महागोरी रूपेन संस्थिता नमस्तश्यी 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 नमोनमाहा अब यह जो मंत्र है ये सबको याद रहने वाला मंत्र है दोस्तो इस मंत्र को 108 बार कर लेना मा महागोरी का धान कर लेना इने वर्शा रूढ़ा के नाम से जाना जाता है ये बेल पर सवार रहती हैं इनके चार हष्ट होते हैं और यह देखने में अती सुंदर हुआ करते हैं इसलिए इन्हें महागोरी के रूप में जाना जाता है दोस्तों जिनकी शादी नहीं होती है महागोरी की यदि आप बंत्र जप करते हैं महागोरी से प्राशना करते हैं तो उनकी शादी भी शिग्र हो जाया करती है धन्धान की संपत्ती के लिए और भी अपने घर में कोई कारिय नहीं बनता हो उसके लिए आप अपनी कैसी भी अरजी लगाएंगे दोस्ती दोस्तो महागोरी आपके कारियों को अवश्य पूरा करेगे पर इस समय जब आप यह मंत्र करेंगे उसके बाद आपने महागोरी से बोलना है कि हे मा मैं आपके चर्णों में हूँ और मुझ पर यह है जो राहू की दशा चल रही है या राहू मेरे पक्ष में नहीं है या राहू अतिकमजोर है मा मेरे राहू को ठीक करने राहू मुझ पर महरबान होने लगे और राहू की करपा और आपकी करपा मुझे बराबर मिलती रहे पस दोस्तो इतना सा बोल देना दोस्तो किसी का राहू कैसा भी खराब हो समझ लेना राहू की करपा आपके उपर आनी प्रारम हो जाएगी मा महागूरी का आधी पत्य पूरा रहो पर रहता है और आपने यदि रहो की अर्जी मा को लगा दी तो आपका काम बन गया समझो अब राहू से आपको जो मिलेगा मा महागोरी से तो मिलेगा ही मिलेगा अब राहू से जो आपको मिलेगा आप कल्पना भी नहीं कर सकते दोस्तों करके देख लेना और अच्छा लगे किसी को भी बता देना और थोड़ा अच्छा लगे तो लाइक करने के बारे में सोच लेना फिर मिलते हैं दोस्तों नए अंग के साथ तब तक के लिए शेर मता दी